हेलो फ्रेंड्स, पांच टेस्ट की ASHES SERIES में इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया से दो शून्य से पीछे होके ऐसे ही दिक्कत में है, लेकिन उनका दिक्कत और बढ़ गई है क्योंकि उनका जो number three batsman ollie pope है वो इंजरी के कारण बाकी तीन मैच नहीं खेल पाएंगे, क्योंकि ऑलिस्टर पोप, ollie pope जिनका पहले से ही जो कंधों का जो हड्डी था उसमें दिक्कत था, फिर उन्होंने उसी जगह पर दूसरी बार चोट खाए हैं, तो इस बार उनका ऑपरेशन कराना पड़ेगा, सर्जरी कराना पड़ेगा। तो उनको इंग्लैंड टीम की और उनका जो काउंटी का टीम है सारे, वो सारे के लिए खेलते हैं, तो वो उनको देख रहे हैं, दोनों डॉक्टर, टीम का डॉक्टर देख रहे हैं उनको। तो अगर पोप नहीं खेल सकते जो एकदम तैयार है, तो इंग्लैंड कोई नया प्लेयर टीम में नहीं लेगा, स्क्वाड में नहीं लेगा, क्योंकि dan lawrence जो है शायद वही ollie pope का जगह लेगा, वही तीन नंबर में बैटिंग करेगा। तो ये तो एक गंभीर मामला है क्योंकि ollie pope ने अच्छी फॉर्म में था, तो dan lawrence को इसी प्रेशर में आके उनको भी अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा। और इंग्लैंड के सामने बहुत ही चुनौती है क्योंकि जुलाई की छः तारीख से जो लीड्स में जो थर्ड टेस्ट शुरू होगा, अगर इस टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया जीत जाएगा तो वो एशेस जीत जाएगा। तो इंग्लैंड को अगर वापसी करना है तो ज़रूर इस मैच से ही उनको वापसी करना पड़ेगा। तो हालांकि कैप्टन ben stokes ने जो सेंचुरी करके जो लड़ाई किया था वो तो बहुत ही एक तरफ से इंग्लैंड को मोटिवेट करेगा। और क्या देखना है क्या उनका बाज़बॉल थ्योरी काम करेगा, अभी तक तो उतना इफेक्टिव नहीं हुआ है। शायद ऑस्ट्रेलिया ने ही कंपैरिजनली वो कंपैरेटिवली वो तो जैसे शिकारी की तरह मौके का फ़ायदा उठाया है। तो देखना है क्या होगा, ये तो वक्त ही बताएगा। छः तारीख से जो मैंने बोला थर्ड टेस्ट शुरू होगा। तो दोस्तों वीडियो को अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना, क्योंकि ऐसे ही cricket related videos, updates, news and analysis मैं लाता रहूँगा सिर्फ आपके लिए। तो दोस्तों stay happy, stay healthy, till then thank you.